इस वक की बड़ी खबर आपको बता दें, आम आदमी पाची के नेताओं में ट्विटर वार छिड़ा हुआ है, बड़ी जानकारी आपको दे दें, आम आदमी पाची के विधायकों में ट्विटर वार छिड़ गया है, ट्विटर पर भिड़े हैं संगम विहार और देवली क देवली के प्रकाश जारवाल आपस में ही एक दूसरे पर हमला कर रहे हैं आम आदमी पार्ची के विधायकों में ही ट्विटर बौर छिड गया है विश्वजी जहां हमारे साथ हमारे सैयोगी जुड़ गया है विशुजीत आमादनी पार्टी के अंदर का घमासान ट्विटर के जरीए सामने आ रहा है वो विधायक के तोर पर ही है लेकिन जो संगल विहार का मुझ से रास्ता है वहाँ पर जर्वड़ाव की पुरारी समस्या है काफी जिनों से वो समस्या है लेकिन विधायकों के अपने शेत्र की वज़ा से जो दोनों विधायकों के बॉर्डर से पड़ता है इतलिए दोनों ही शेतर की विधायक अपनी अपनी जिम्मेदारी से इसमें पहने पल्ला जहारते में जाराते हैं एक लिजी चैनल को इंटर्व्यू में दिरेश महनिया ने कहा कि ये चुछी उनके विधानसवाद शेतर में नहीं आता है लिहाज़ा उनकी जिम्मेदारी नहीं है कि वह उसτιे ठीक करा है जो वहाँ के विधायक है वो उसτιे चिम्मेदारी है जहांपर कि वह अफने यहाँ जिम्मेदाराओं की समस्च्या भी उसका समाधान कर रहे है तो ट्वीटर पर जब उन्हों ने दिरेश मोहनिया ने अपने इंटर्व्यू के हिस्टी को डाला तो प्रकास जड़वाल ने उसके पर पलटवार किया जड़वाल ने कहा कि आप सबसे कम हमारे यहां का किसी और से इसी पाड़िस करवा कर वो भी तरक है वहां की जलवड़ाओं की समस्या है उसको भी ठीक करवाएं और जेनके इससे कहा सबसे का हमला बोला है जो जलवड़ की उपाड़िस हैं उनके बयान पर कि वो ऐसा कैसे कैसे जलवड़ उपाड़िस होने गेठाते भी कि ये उनके शेटर से जुरा बसना नहीं है जबकि अगर कहीं जलबड़ा वाटर लॉगिंग हो रही है स्पीवर या डाले की बेर से हो रही है तो उसे जलबोट की धूमिका भी हो सकती है तो ट्वीटर पर ही दो में वार खिरा है हाला कि इस पर अभी पार्टी की उसे कोई बयान नहीं आया है कि इस पर की चीज़ने के हो रही है लेकिन इससे पहले भी इलाके पे खाम को लेकर इन दोनों विधायकों के बीच आपसी सनाव जगजाहिर हुआ है और आज एक वार फिर सिर्ट पर वो लज़र ज़र सामने आया चलिए बहुत शुक्रिया विशुजीत इस तमान जानकारी के लिए तो आम आप भी पार्टी के विधायक ट्विटर पर ही आपस में भिड़ रहे हैं एक तरफ देवली के विधायक हैं दूसी तरफ संगम विहार के विधायक हैं दोनों ही इलागों की बात करें तो आपस में सता हुआ है इलाका है ऐसे में जो समस्त्याओं कामबार लगा हुआ है उसकी जवाब देही लेने के लिए कोई भी तयार नहीं है